चलते अगले नगमे के और मौहमद रफीस साहब एक अपनी एक अलग पहचान बनाए हुए सब इस इंगर्स लोगों में क्योंकि उनके सिवा शायद ये संगीत की दुनिया पूरी न हो संगीत के माध्यम में जिनको गंधर्व कहा जाता है वही गान गंधर्व को अगली सलामी देते हुए हमारे बीच यहां रंगमंच पयाएंगे एडवोकेट विश्वास कश्व जी जोरदार तालियों से नवाजियेगा तुम मिल गए हो तो खुदा भी नाराज है मुझसे तुम मिल गए हो तो खुदा भी नाराज है मुझसे है कहता है कि आजकल तु कुछ मांगता नहीं है मुझसे हस्ते जखमं का अगला नगमा आपके सामने पेश करेंगे एडवोकेट विश्वास कश्व जी तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है के जहां मिल गए हो के जहां मिल गए एक भटके हुए राही को कारबा मिल गए तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है के जहां मिल गए हो के जहां मिल गए हो तो ये लगता है देखो खपा नहो बैटो ना दूर हमसे देखो खपा नहो किसमत से मिल गए हो मिल के जुदा नहो मेरी क्या खता है होता है ये भी के जमी से भी कवे आसमा मिल गया के जहां मिल गया हम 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 तुम क्या जानों तुम क्या हो मेत सुरीला नगमा हो भी रातों में मस्ती सब ते दिल में साया हो तुम क्या जानों तुम क्या हो अब जो आ गए हो जाने न दूँगा के मुझे एक हसी महरवा जाना मिल गया जाना मिल गया जाना मिल गया क्या आबाई तुम भी ते खोए खोए मैं भी बुझा बुझा तुम भी ते खोए मैं भी बुझा बुझा ता अजनबी का माना अपना कोई न था ता अजनबी का माना अपना कोई न था दिल को जो मिल गया है तेरा साहारा एक नई जिन्दगी का निशान मिल गया तुम जो मिल गये हो तो ये लगता है के जहां मिल गया एक भटे हुए राही को कारवा मिल गया तुम जो मिल गये हो तो ये लगता है के जहां मिल गया के जहां मिल गया के जहां मिल गया कि जहां मिल गया जोर दा टाले जले पहज़े तमचा वाद्यवरुन्दान सथी येस जोर दा टाले जले पहज़े करन तेंचे शिवय कोणता ही गान अपूर्ण चाही खासकरूनिया गीताला खूपच अप्रतीम संगीताची साथ होती आणि तिथे जिदे संबर दोंशे संगीत का रस्ता ति